आप सभी का Skilled Youth Gurukul के इस एपिसोड में स्वागत है। डियर एसवाईजीएंस, इस एपिसोड में हम राजस्थान डिजी फेस्ट जो कि जोधपुर एडिशन है उसके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। इससे पहले जयपुर में 19 और 20 अगस्त 2022 को राजस्थान डिजी फेस्ट बिरला ऑडिटोरियम में हुआ था। ये उसका दूसरा वर्जन है जो कि जोधपुर में होने वाला है। यहाँ पर राजस्थान डिजी फेस्ट के साथ में IT job fair भी ऑर्गेनाइज होने वाला है। मतलब ये टू इन वन अपॉर्चुनिटी है। इसमें आपको अगर केवल विजिट करना है तो आपको एक बार रजिस्ट्रेशन करवाना होगा और अगर जॉब के लिए अप्लाई करना है तो आपको एक अलग से रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो इस वीडियो में हम दोनों रजिस्ट्रेशन के बारे में जानने वाले हैं कि कैसे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। पहले हम इस फेयर को जान लेते हैं। ये 11 से लेके 13 नवंबर 2022 तक राजकीय पॉलिटेक्निकल कॉलेज जोधपुर में ऑर्गेनाइज होगा। इसमें degree, diploma, ITI, graduate, post graduate, fresher, experienced youth जो है वो IT और ऐसे ही दूसरे सेक्टर्स जो हैं जिसमें जो अग्रणी कंपनी है उनमें रोजगार के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लगभग 250 कंपनीज रहने वाली है। ऑन the spot selection होगा, आपका इंटरव्यू होगा और इंटरेक्शन होगा। मल्टी प्रोफाइल जॉब्स इसमें रहने वाले हैं और सेक्टर्स कौन से हैं इसमें IT, BPO, infrastructure, engineering, telecom, civil, banking and finance, consulting, petroleum, retail, electrical और भी बहुत से सेक्टर्स होने वाले हैं। पहले हम इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, केवल घूमने के लिए, एक्सप्लोर करने के लिए, उसका कुछ सेकंड्स में या मिनट्स में प्रोसेस जान लेते हैं। उसके बाद हम IT job fair में जॉब के लिए कैसे अप्लाई करना है, फॉर्म कैसे भरना है, उसको देखने वाले हैं। आपको गूगल पे जाके राजस्थान डिजीफेस्ट टाइप करना है। जैसे ही आप टाइप करते हो आपके सामने एक कुछ आइकन्स आते हैं, उनके ऊपर पहला आइकन जो है उस पर आप क्लिक करेंगे, जो कि डिजीफेस्ट में नॉर्मली विजिट करने के लिए है। उस पर जाकर आप कुछ बेसिक डिटेल्स के साथ अपना डेटा वहाँ अपलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। पहले हम बेसिक प्रोसेस जानते हैं, उसके बाद IT job fair में कैसे रजिस्ट्रेशन करना है उसका प्रोसेस भी जानेंगे। ये टाइप वन रजिस्ट्रेशन है, केवल उन लोगों के लिए है जो इस डिजीफेस्ट को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। वेबसाइट नीचे लिखी हुई है digifest dot Rajasthan dot gov dot in, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। यहाँ सबसे पहले आपका नाम, फिर वैलिड ईमेल एड्रेस, फिर valid phone number. Phone number valid इसलिए क्योंकि इसके ऊपर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी के बाद में ही आपका रजिस्ट्रेशन कंफर्म होगा। फिर डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद जेंडर, आपकी कैटेगरी, उसके बाद में कौन से स्टेट से आप आते हो। विजिट करने के लिए ज़रूरी नहीं है आपकी राजस्थान के ही हो, आप अगर किसी भी दूसरे स्टेट से हैं तो आप इसको विजिट कर सकते हैं।
उसके बाद में आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद में जो भी आपका इंटरेस्ट ऑफ एरिया है उसको सेलेक्ट करने के बाद ये सामने नीचे कैप्चा है, इसमें टिक करके सबमिट कर दीजिए। ये केवल उन कैंडिडेट्स के लिए है जो इस राजस्थान डिजी फेस्ट को एक्सप्लोर करना चाहते हैं, विजिट करना चाहते हैं। अब हम पार्ट टू के बारे में बात करेंगे, जिसमें हम IT job fair में रजिस्ट्रेशन करवा कैसे करवाना है वो जानने वाले हैं। IT job fair में रजिस्ट्रेशन करने के लिए यह वेबसाइट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप चाहें तो इसके ऊपर क्यूआर कोड को स्कैन भी कर सकते हैं। जब आप क्यूआर कोड स्कैन करते हैं या वेबसाइट ये जो नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है वो विजिट करते हैं तो नेक्स्ट प्रोसेस अब हम जानेंगे। जब आप ये वेबसाइट विजिट करते हैं या क्यूआर कोड स्कैन करते हैं तो आपके सामने ये पॉपअप या इंटरफेस ओपन होती है। इसके अंदर बेसिकली आपको जो इसमें लिखा हुआ है Rajasthan DigiFest job fair, Rajasthan IT job fair government of Rajasthan, ये क्यूआर कोड यहाँ पे भी दिया हुआ है। आपको यहाँ ये जो येलो लिंक दिखाई दे रहा है जॉब सीकर रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में हम नेक्स्ट प्रोसेस जान। जब आप इस इंटरफेस को मोबाइल की स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ लिखा हुआ है जॉब फेयर राजस्थान ऑन 11, 12 एंड 13 नवंबर 2022। इसके अंदर 250 से ज़्यादा कंपनीज आने वाली हैं, लगभग 14,000 से ज़्यादा वैकेंसीज रहने वाली हैं। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, नंबर ऑफ़ वैकेंसीज भी बहुत ज़्यादा है। अब हम रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं वो जान लें। वीडियो में कुछ सेकंड पहले जो job seeker registration form available था इंटरफेस पे या स्क्रीन पे, उस पर जब आप टच करेंगे तो आपके सामने ये इंटरफेस ओपन होगी। यहाँ आपको अपना first name, last name, gender, date of birth और उसके बाद में स्टेट मेंशन करना है। मोबाइल की स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल कर, उसके बाद में आपको अपना डिस्ट्रिक्ट, मोबाइल नंबर सही डालिएगा, ओटीपी आएगा जहाँ तक मुझे आइडिया है, ईमेल एड्रेस सही डालिएगा। आपको मेल जो है अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो आपको इस पर मेल आ जाएगा। उसके बाद फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंस्ड हैं, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन I think इसमें दसवीं क्लास से लेके जो भी क्वालिफिकेशन आप रखते हैं सबके लिए कुछ ना कुछ होना चाहिए। अब आपके उसके बाद में आपका स्पेशलाइजेशन क्या है, नेक्स्ट उसका पासिंग या अपीयरिंग ईयर कौन सा है वो रहेगा, अगर सीजीपी है तो वो रहेगा। उसके बाद टेंथ की परसेंटेज और ट्वेल्थ की परसेंटेज या फिर सीजीपीए। उसके बाद में मैक्सिमम स्किल्स या जो कि पाँच तक हो सकती है वो आपको चूज़ करनी है और उसको फीड कर देना है। लास्ट में सबमिट का ऑप्शन आ रहा है तो आप इसको सबमिट कर देंगे, इससे आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिलअप हो जाएगा। ध्यान रखने वाली बातें यह हैं कि आपको आपका ईमेल एड्रेस वैलिड होना चाहिए, मोबाइल नंबर एक्टिव होना चाहिए, क्योंकि आपका ओटीपी या और कोई प्रोसेस होता है वो उनके थ्रू ही आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी। I hope आप लोगों को ये प्रोसेस क्लियर हो गया होगा। जो लोग अप्लाई करने वाले हैं उनको ऑल the best. जो लोग अप्लाई करने वाले हैं उनको all the best. Thank you so much for watching this video. मिलते हैं किसी अगले एपिसोड में और देखते रहिए Skilled Youth Gurukul.